दोस्तों आज हम सिर्देव की फैक्ट फाइल लेकर आए हैं फैक्ट नमर ट्वंटिफाई सिर्देव का जम 13 अगस 1963 को तमिल लाण के सिवकासी में भुआ फैक्ट नमर ट्वंटिफोर सिर्देव के पिता एक वकील ते और मा ग्रहनी थी इनके एक बेहन और दोस्तेले भाई थे उनके परिवार का फिल्मों से दूर दूर तक नाता नहीं रहा था फैक्ट नमर ट्वंटिफी शिर्देव ने चार साल की मुर में पहली फिल्म केती यह फिल्म 1967 में आई थी और इसका नाम थुनाईवन था फैक्ट नमर ट्वंटिटीव सर्देव से दूर स्रेडेव ने बोली वड में ऑई फिल्म जूरी में बालकलाकार की रूप में रूप में काम पिया था स्रिदेव ने पहली बार फिल्म चांगी को अपनी आवाज में डब किया था मिदुन चकर्टी और सिर्देव ने गुपचुप शादी कर ली ती लेकिन कुछ समय बादी दोनों अलग हो गए इसे किसी भी समहारों में वे सफेद रंग के कपड़े पहना पसंद करती थी सिर्देव ने फिल्म रूप की रानी और चोरो का राजा के एक गाने में 25 किलो से अधिक वजिन की पोसाग पहनी थी सिर्देव को चितर कला में बहुत रूची थी मार्च 2010 में उनके चितरों को एक अंतरस्ट के कला निलामी हाउस और अब बेचा गया था वैसे फ्राप्राशी को दान किया गया सल्मान खान और मनिश मलोत्रा के गोरों में सिर्देव के बनाएं चितर लगे वे हैं सिर्देव एक मातर ऐसे भी नेतर थी जो 90 के दसक में एक फिल्म के लिए एक करोड रूपे लिया करती थी दोस्तों का भी लोगों को पता है कि फिल्म नगीना में जय परता चान्दी में रेका और सत्मा में डिम्पल कपाड़े को रखा गया था लेकिन उनके मना करने पर सिर्देव को यह फिल्म में मिली ये तीनों ही फिल्में जबर्दस्थ हीट रही फैक्ट नमबर 10 स्रीदेवी ने 15 साल के एक लंबे अंतराल के बाद 2012 में फिर्म इंगलिस इंगलिस से वाफ सी की थी फैक्ट नमबर 7 स्रीदेवी ने सबसे ज़्यादा काम तबल हसन के साथ किया है 1923 में फिर्म सद्मा के बाद इस जोड़ी ने कभी साथ काम नहीं किया फैक्ट नमबर शिक, सिर्देवी की फिल्म लाड़ला पहले दियवभारती कर रही थी, फिल्म की आधिश शुटिंग कर ली गई थी, लेकिन बीच में ही दियवभारती की मोत हो गई फैक्ट नमबर फाइब, 2017 में पर्देशित फिल्म मोम सिर्देवी की 300 फिल्म थी और उनके फिल्मी केरियर के 50 वर्स में रिली जुई थी फ्रेक्ट नमबर 4 फिल्म वोमसा जुलाई को रिलीजियो और इसी तारी को सिर्देव की पहली फिल्म बड़े परदे पर आई थी यह उनकी आकरी फिल्म है फ्रेक्ट नमबर 3 फिल्म जुदाई के सुटिंग के दोरान उनकी मां की उरत्यू हूँ फ्रेक्ट नमबर 1 सिर्देव को साड़ियो से खास लगाँता जब भी वह कहीं जाती थी तो अपने लिए साड़ी जरूर खरिज़ लाती थी दोस्तों सिर्देव के मेरम में जानकारी अच्छी लिकी तो कर प्या इस वीडियो को लाइक करें शेर करें और कमेंट करें आप इस चैनल को सब्सक्राइब भी करें धन्यवाद